तो आज का वीडियो बहुत थी शंदार है आपके लिए क्वेश्चन जो है काफी इंपोर्टेंट है तो आज हम लोग देखेंगे एक्सराइज दू-दू का दो नंबर क्वेश्चन हाल करेंगे यानि सवाल क्या करें एक दूइगात बहुपद ग्याद कीजिए जिसके सुन को का योग यानि कोई संध्या का योग कहें तो जोड और गुणन फल कहें तो गुना यानि योग में योग कहें या योग फल कहें तो इसका मतलब होता है जोड और गुणन फल कहें तो इसका मतलब होता है गुना तो क्या कर रहा है बहुपद दिया हुआ जैसे एक दूइ दुइगात बहुपत के एक सुत्र है जो उसी सुत्र पर ये पूरी प्रवस्ण जो है आधारिक है तो इसमें मात्र तीन ही कोश्चन मैं इस पार्ट में लेकर आया हूं इसका दूसरा भाग जो आएगा तो उसमें तीन कोश्चन आपको हल करके दिया जाएगा और इसमें ती तब तीन कोश्चन है उसको उसमें बनाकर अप्लोड किया जाएगा तब तत्तीन कोश्चन आप लोग देखे यह क्या है दुइगात बहुपत तो एक इसका सुत्र आता है जो इस सुत्र को आपको फर्मूला को याद करना आपके लिए निशेसरी है तो दूइगात बहुपत बराबर होता है एकस स्क्वार माइनस अलफा प्लस बीटा इंटु एकस फिर उसके बाद पलस अलफा इंटु बीटा इसकल टू सुन यह आपका फर्मूला में यह फर्मूला है इसी सुत्र पर यह तीनों कोश्चन अधारित है और तीन कोश्चन जो बचा है वो इसी फर्मूला पर अगर यह फर्मूला आपको याद रहता है यह सुत्र याद कर लेते हैं इस सुत्र को याद हो अगर कर लेंगे आप तो यह तीनों कोश्चन जो है अप से हल हो जाएंगे तो यहां देखें योग तथा गुड़न फल दिया हुआ है योग निस यानि कि पहले वाला पहले आपका का लिखा यूग तो इसको मानेंगे लिखा है गुड़न फल तो दूसरी कि उनीजकर का इस होता है अल्फा यहां आक अल्फा पोछा जाता है इस हिस आप बघर डिखिया तो आपका पहला सभ्टा एक बटा चाहत यहां फिर देखेंगे अब इसको क्या करेंगे इस मान पर बैठाएंगे यहां सूत्र क्या है दुइघात बहुपद बराबर एक से स्कॉार माइनस अलफा पलस बीटा इंटू एकस पलस अलफा इंटू बीटा इसको टू सुने यह आपका फर्मूला हो गया इस फर्मूला पर अभी इसका मान रखिए अलफा पलस बीटा कमान एक बटा चार है अलफा इंटू बीटा कमान माइनस वन है इसको रखे एकस स्कॉार है तो एकस स्कॉार माइनस अलफा पलस बीटा है देखिए इसका योग कितना है इसका मान एक बटा चार तो यहां एक बटा चार लिख दीजिए यहां एकस है तो एकस पलस पलस अलफा इंटू बीटा कमा माइनस अब यहां प्लास मैंनस खोता है माइनस एक इसकड़ तो जीरो अब थोड़ा सा आगे और बढ़ेंगे हम यहां जैसे x लेकिन दिखाया नहीं जाता है संक्या क्यूंकि एक बटा में जो संक्या होती है उसकी भाइलू नहीं होती है यहां जो है यहां फिर क्या करेंगे हम अब देखें यहां थोड़ा सा आजाते हैं आगे यहां जो है आपका इसका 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 इलसीम तोड़ेंगे यानि इस माइनस चार में भाग देंगे चार एकम चार यानि एक एकस माइनस चार यानि माइनस फोर इसका टू जीरो यानि इसका बटता निकाल देंगे बटता जो होता है बटता का घटाव कर देंगे अब यहां क्या करेंगे जैसे यहां एक ले लिए क्रोस मल्टिप्लाई तिर्शा तो सुन अब यहां यहां दोईगात बहुपद निकाल रहा है यहां देखे फोर एकस स्कुराइर माइनस एकस माइनस चाहर यहां जीरो अगर नहीं भी हम लिखते हैं कि यह आपका दूइगात बहुपद हो गाएं यह आपका एंसर हो जाएंगे यह यह नमर कुश्चन का यह से पहले क्या देखिए इसको मानिए देखिए माना माना की माना की यहां जो है इसको पहला संक्या क्या योग यानि सुन्यकों का योग यह सुन्यकों का गुड़न फल यह मानेंगे माना की अलफा पलस बीटा इसकल टू कितना है रूट अंडर टू अलफा पलस बीटा इसक होगा alpha plus beta is equal to root under two और alpha into beta 1 by 3 तो यह हम नहीं ले रहे हैं यहां सवाल आपका question जो कहा रहा है तूहराएं यह सब्सक्राइं सब्सक्राइब करें देखताइब सदुए सब्सक्राइब करें आए यहांतरा सदूरनस्सक्राइब रूट अंडर 2 यानि 1 से स्क्वाइर माइनस इस से मॉंटिपलाई करेंगे तो मैनस प्लस मैनस 2 x है तो x हो जाएंगे पलस 1 by 3 यहां इसको सुने अब देखे यहां जो है फिर इसको क्या करेंगे यहां 1 मानके यहां 1 मानके इसका इसका फटोड़ेंगे यहां इसका इसका ओसका निकाल लेंगे तो 1 यहां देखें जैसे यह 3 हो गया तो 3 ले लिए तो इसको 1 से 3 में हम भाग देंगे divide करेंगे तो 3 यानि 3x square यहां minus है तो minus 2 में यानि 3 3 root 2x plus यहां 3 है तो 1 इसकल टू सुन्या फिर 1 यहां ले लेंगे और तिर्षा तिर्षी चीज़ को गुना करेंगे तो यहां जाएंगे 3x square minus 3 root 2x plus 1 is equal to यहां सुन्या तो देखें यहां क्या कर रहा है कि द्विगात बहुपाद ग्याद किजिए जिसके सुन्यकों के योग तथा गुड़न फल यानि सुन्यकों का योग तथा गुड़न फल इतना है तो यहां 3x square minus 3 root 2x is equal to 1 यह आपके हो गय दूसरा question का यानि इसका answer यह हो गया फिर अब तीन नम्मर question जो है अब तीसरा number में तीन नमर question में देखेंगे जो सेकेंड जो बनाए इसी रूल पर इसको भी हन करेंगे हम यहां देखेंगे थर्ड नमर question क्या को रहा है आपका यहां फिर सुन्यक यानि दूइगात महुपद ग्याद किजिए जिसके सुन्यकों का योग तथा गुड़न फल इतना दिया हुआ है तो यहां क्या करेंग तथा alpha into beta is equal to root under 5 अब यहां हो गया यह जो है आपका alpha into beta यह alpha plus beta अब दूइगात बहुपद क्या को होता है आपका दूइगात बहुपद बराबर बहुपद बराबर क्या होता है x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta बराबर 0 सुन्य हो गए यहां देखें फिर अभी इसका मांद पूट करेंगे रखें x square minus alpha plus beta कमांद देखें तो कितना है 0 सुन्य रखेंगे x plus alpha into beta देखें रूट अंडर 5 is equal to सुन्य है अब यहां क्या करेंगे इसका फिरिक multiply करिए इसको इससे x square minus minus यहां यानि 0 में अगर इससे गुना करते है तो 0 plus root under 5 is equal to 0 यहां क्या करेंगे जैसे x square यह 0 का 0 में अगर minus से क्या करेंगे बुना करते हैं यह खतम हो जाता है इसका value कादम 0 से किसी भी दुनिया का कोई संख्या है उसे अगर 0 से हम multiply करते है तो संख्या 0 ही आती है तो 0 का कोई value नहीं तो 0 को हटा देंगे यहां संख्या आपका इतना हो गया अब क्या करेंगे हम यहां जो है यह फस्ट पार्ट है एक से साइज एक दसम्लों दू का दो लंबर कोश्चन का एक दो तीन त्री कोश्चन हम हल कर चुके यानि तीन को कोश्चन हम हल कर चुके है और तीन कोश्चन जो है आपको अगले वीडियो में अपलोड किया जाएगा तब तक यह तीन कोश्चन का आप रिभाईज करें रिवीजन करके इसको complete कर लें और यह सुत्र एकदम नेसेसरी समझ कर एकदम जरूरी समझ कर इंपोर्टेंट समझ कर इसको याद कर लेंगे तब तक के लिए अगले हम लोग हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं तब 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 के लिए बाए